हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Oppo F21 and F21 Pro के बारे में और आज हम बात करेंगे how to use smart side bar के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। Smart side bar. So first of all हमें अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करना है एंड हमें यहाँ पे स्पेशल फीचर्स पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे हमें मिलेगा स्मार्ट साइड बार, इस पर क्लिक करेंगे। ओके, और आप लोग अधिक से अधिक यहाँ पे आप लोग इस एनिमेशंस के माध्यम से देख सकते हैं कि कैसे यह फीचर काम करता है। ओके, तो हमें स्मार्ट साइड बार ऑन कर लेना है। जैसे हम इसको ऑन करेंगे, साइड में हमें एक टॉगल देखने को मिलेगा, हम इसको स्लाइड करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ऊपर में टूल्स आ गए और नीचे में कुछ एप्लीकेशंस आ चुकी है। ठीक है, एंड चाहे तो हम इसको काफ़ी कुछ तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते, फ्लोटिंग बार को हाइड कर सकते, ऐप नेम को बंद करना है, smart recommendation, smart side bar बंद करना है, तो ये सब चीज़ें यहाँ से कर सकते। मतलब कि एक तरीके से बोले कि फ़ोन को अगर कस्टमाइज़ करना हो तो ये फीचर काफ़ी कूल लगता है। सो टॉपिक यहाँ पे कवर होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.